बच्चो आंज इस टॉपिक पर हम बात करने पाली हैं वह है विषय है शैश्य व्यविध्य जिसे ही pro diversification भी कहा जाता है अब सबसे पहले हम पात करेंगे कि शैश्य व्यविध्य या pro diversification होता क्या है जैसा कि आपको देखतर अब्षा दलरा है शैस्चे का मतलब होता है यहाँ पर फसल और वैविद्य का मतलब होता है विविद्य या अनेगता, ठीक है? शैस्चे का मतलब होता है फसल और वैविद्य का मतलब है विविद्य या अनेगता तो शैस्चे वैविद्य क्या हुआ? फसलों की विविद्यता अब हम उसको डिफाइन करेंगे कि कोई भी जो छेत्र है उस छेत्र में किसी समय विशेश में बोई जाने वाली पस्नों की जो संख्या होती है उसे ही हम सेश्चे विविद्धिता कहते हैं कि किसी समय विशेश में किसी छेत्र विशेश में बोई जाने वाले जो कुल पस्नों की संख्या होती है उसे लिए हम सेश्चे विविद्धिया या विशमता या शेश्चे विद्धिता कहते हैं यानि कि कोई चाइम पिरोड हमने लिया, जैसे माल लिजी हमने लिया मार्च से लेकर 충ार माई, जुम, जुलाई, मार्च से जुलाई तक कर le अगर टाइम लिया है तो इन चार वहीनों के अंतरगत अगर हम देखें कोई एक खेत यह तो हुआ हमारा टाइम अगर कोई खेत तो किसी निश्चित टाइब में किसी खेत में बोल जाने वाली जो फसलों की संख्या है उसे ही हम शैश्य बैविद्ध कहते हैं कि कोई एक खेत जो है उसे खेत में किसी निश्चित या पर्टिकुलर टाइम पर एक साथ में कितनी फसलों को पैदा किया जा र अगर किसी खेत में किसी टाइम पिरेड में तो अगर कशे हो फसलों की विविद्यता क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, अगर फसलों की संख्या जादा है, तो फसलों की विविद्यता यानि शैष्चे विविद्यता भी जाएगा, और अगर फसलों की संख्या कम है, तो शैष्चे विविद्यता भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, इ किसी निश्चित समय पीरेड में, किसी खेत विशेष में, बोहिजाने वाली फस्टों की संख्या जाती कम है, तो इसका मतलब क्या आ जाएगा? कि शैष्य भैविध्य कम है, फस्लों के बीच में व你在ता कम पाय जारी, इसका मतलब वहां पर फस्वेंट में क्या पعा जा रहा है विशेशी करण या इस्टेशलाइजेशन पाया जा रहा यानिंकि इसका मतलब यह हुआ कि उस खेट में फसलों की संख्या कम है। zuhas pa am iksen जाला तो अभूहिए जाले इसी लिए उस खेट में उस उन फसलों का क्या हो जाए गा इस ते tag you buy हो जायता कि वर्तमार सभें में प्रहजाने तो आज इस्टिर को आधूनी क्रशी का मुख्य विशेष्टाtal के रूप में उभर कर सामने आ रहा करते हैं उसमें सबसे पहले हम देखें टोषिज में सब्सक्राइब करता है तो सिचाइ क्रॉप क्षैय को प्रभागी करने वाला महत्युपूर कारत है सिचाइ की सुछी नहीं जी जादा अपलत होंगी अपना लाइगा को अधयाता है उननत, बीच, रासाइनी, खाद, इफ, नाशक, इंद का फ्योग जतना जादा किया जाएगा, लिवर्सिपकेशन उतना ही ज्यादा होगा। उसके साथ में आता है आदूनिक यंत्रों का प्रियो कि हम क्रशी के msक्रशी के अंतर्गर्ट कि on न clumsy को सितना चाज़ा कि एपना सकते हैं जैसे टैक्तर है घारवास्तर है जितना ही आगर! वर्तमान में हम क्रशी के आदोनी कुट करन है, उनको काम में लेंगे, तो उसके काम में लेने से हम सहशय व्यविद्य को अच्छे से अपना सकते हैं, नेक्स आता है आपका मौसं की एहनिस्टित्ता अब एक किसान शैष्य वेविज्या पसल विशमता को क्यों अपनाता है उसका मुख्य कारण है कि भारत की अगर आम बात करें तो भारत जो है वो मांसूनी जल्वायों वाला देश है और यहां पर मांसून क्या होता है एहनिस् मद्रा में आर्थिव नुकसान उठाना पड़ता है वहीं अगर एक किसान अपने खेत में एक साथ पांच या दस फस्मों को उगाता है तो मांसून की एनियमित्ता एनिस्टित्ता का किसी पसल पर प्रभाव होगा तो वो तो नस्ट हो जाएगी लेकिन जिन फस्मों पर मा प्रभाव जाएगी तो किसान आर्थिक नुकसान से क्या हो सकता है बच सकता है तो सेश्य वेविध्या अपनाने का मुख्य कारण यह है कि भारत जो है मांसून की जलबाई वहाना दे से और यहां पर मांसून की एनियमित्ता और एनिस्टित्ता पाई जाती है अब उस एन नुकसान से बच सकता है क्यूंकि मांसून का प्रभाव कुछ फस्लों पर पड़ेगा जिसके कारण उनका हमकी शती होगी तो क्रसकों के वल उनी पस्मों का नुकसान उठाना पड़ेगा और मांसून के प्रभाव से जो फस्ले बंचित रह जाएंगी वे फस्ले उग अगर वित होगें तो शाष्यवयविद्य तो खोगue हम अपना सकते हैं आब आता है फस्लों की संख्या अधिक होने पर शाष्यवयविद्य के अधिक होगा यानि कि एक खेट जो है उस खेट में हम जादा से जादा फस्ले उबारे तो इसका मतलब क्या होगा शाष्यवय कि जाद कि आपको कि जानी люботला कि र zijn जाना कि मितलब कि पसलों में क्या पाता हैि तेंशही करण पाया जा रहा है है स्पेश्य रैजिएशन पाया जा रहा है कि कोई जो髦 है अगर एक खेत में हमने क्या कर लूए एक हमारे पास खेत है और उस खेत में हमने एक साथ 10 परसनों को उगाया तो इसका मतलब यह हो गया कि यह हमारा 100 परसंट इलिया हो गया अब इस 100% एरिया में कितनी पस्मों को उगा रहे हैं, दस पस्मों को उगा रहे हैं, इसका मतलब प्रतिक फसंद के अंतरगत प्रित होने वाला छेत्र पर कितना होगा, 10-10-10-10% होगा, तो इसका मतलब चर्षी रगीत है, अधिक होगा, लेकिन माल भीजिए हमारे पास यह और इस खेट के अंतरगत केवल और केवल हम यहां पर कितनी पसंद को उगा रहें, एक पसंद को उगा रहें, तो इसका मतलब पूरे के पूरे कितने क्रशी शेत्र पर फसंद होई जा रहे हैं, तो शैष्चर व्यविध्य में क्या होता है, कि हमारे पास जो शेत्र है, उस तो यहां पर शैष्य वविद्य ना करके specialization हो गया यानि कि यहां पर एक ही क्रशी को एक फिट में कर वही है अब शैष्य वविद्य की गण्ना कैसे की जाए उसके संबंद में अलग-अलग विद्वानों ने अपने-अपने मतों का प्रतिपातल किया है जैसे अगर हम देखेने तो सेष्य विविद्य की संबंद में सबसे नहीकर प्रियास जो था भाट्या की जवारा 1965 की और भाट्या ने शैष्य वाविद्या को ग्याद करने के लिए जो शूद्र नीज्छा वह था कि हमने पस्णों के अंतरगत कितने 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 प्रतीशत छेटर को संभिलिद किया है उस छेटर में पुल पस्णों की शंखम इसका इसमें भाग लगा दिया जाए तो हमारे पास के आ जाएगा CD यानि receptor चाहरा जाएगा उसके पस्चार भाडिया के बाद में 1976 के अंतरगत हर्याना में जस्वीर सिंग ने भी शेष्टर व्यविद्य को ग्याद करने के लिए सूत्र का प्रतिपादन किया था जसीर सिंग्री शक्टर अब ने को याद करने का सोंत्र हो था फसलों के अंतरबट कुल प्रशीच्र का प्रतीशत अब यह कह रहे हैं आप हहें घ्रप ईटैक्ण के सोंग मध रचीच्च्च ऐस år की संख्या क्या है इंग攻 करशीच घ्रbt अब नोगोजेए IS men तो इस प्रकार के अलग अलग विदवानों ने प्रभाविर करने वाले कारक बता दिया अब हम बात कतें भारत की संधरों में शैश्य विविधिता तो भारत को फाfel सेट पूलय सबसे संधरो amasya तो असम मड़ीपूर मिजोरम मेघाले नागालें त्रिपुरा इसके हलावा गर हम देखे तो पस्टिवी बंगाल यह सारे जो और साउथ का जो कोशन है जैसे केरल है तमिल नाडू है करनाटक है यह सारे जो राज्ये हैं इस सभी राज्यों में शैष्चे विविद्वता न शेटरों का इंपर उसके बात करते हैं शांगाण बदफिश्चे विविद्वाले शेटरों की भारत के कौन से ऐसे राज्ये हैं जापर शैष्चे विविद्वता मधियं पाइजाती है तो इसके अंत्रगत आप आप देखेंगे यूपी आजाएगा महारास है तो भारत में ऐसे कौनकों से राचे हैं ऐसे कौनकों से छेट्र हैं जहां पर शेष्चे विविदिता उच पाई जाती है तो उसके प्रकत हम देखेंगे कि मध्य प्रदेश, महारास्ट का उत्तरपूर्वी भाग, पस्चिमी आंधर प्रदेश, पंजाब, हर्याना ये सारे कि अधर नीमृष पाई जाती है उचेश्चे विविदिता, मध्यान आशेश्चे विवदिता, और निम्नन सा wrapsत्र हुमोरा कारेता करन आशेच माई कारण इह वह भाल लहा है